ऑल राइट गाइस, दोपहर दो बजे को पीएनबी का क्वार्टर टू का रिजल्ट निकल के आया है और रिजल्ट निकलने के बाद लगभग लगभग फाइव परसेंटेज का गिरावट देखने को मिल चुका है। यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि रिजल्ट निकलने के तुरंत बाद ही 4.92 परसेंटेज करीब करीब 5 परसेंटेज का आसपास अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल चुका है और लगभग लगभग आज के दिन ख़त्म होते होते 6.32 परसेंटेज का अच्छा खासा गिरावट लगभग लगभग आज का जो रिजल्ट निकल के आया था उस टाइम से एंड होते होते अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल चुका है। तो इसका गिरावट का पीछे रिजल्ट में कितना ज़्यादा इफेक्ट हुआ है उसके लिए उसके लिए हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि state owned Punjab National Bank on Tuesday reported a 63 percentage decline in stand alone net profit, यानी कि नेट प्रॉफिट के अंदर 63 परसेंटेज का गिरावट देखने को मिल चुका है। अगर किसी भी कंपनी का नेट प्रॉफिट के अंदर इतना ज़्यादा गिरावट होगा तो ऑब्वियसली पीएनबी के अंदर भी अच्छा खासा गिरावट होना चाहिए था और अच्छा खासा गिरावट हुआ भी है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि 411 करोड़ रुपीस का आसपास इसी क्वार्टर के अंदर नेट प्रॉफिट देखने को मिल चुका है। और अगर हम लोग पिछले साल सेम क्वार्टर की बात करें, पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर 1100 करोड़ रुपीस का आसपास नेट प्रॉफिट देखने को मिल चुका था। मगर एट द सेम टाइम कुछ कुछ पॉजिटिव बातें भी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि total income of the second quarter of current fiscal year increase 23,000 crore rupees का आसपास टोटल इनकम किया है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर 21,262 करोड़ रुपीस का आसपास टोटल इनकम पीएनबी ने किया था। उसके साथ ही साथ guys the lender interest income also rose to 20,154 crore, यानी कि लेंडर का जो इंटरेस्ट इनकम है उनमें भी बढ़ोतरी देखने को मिल चुका है। पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर 17,980 करोड़ रुपीस के आसपास देखने को मिल चुका था। उसके साथ ही साथ गाइस ग्रॉस एनपीए भी अभी गिर चुका है और एनपीए गिरना एक बैंक के लिए अच्छी बात होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर 13.36 का ग्रॉस एनपीए देखने को मिल चुका था, मगर इस साल सेम इस साल इस क्वार्टर के अंदर 10.48 परसेंटेज का ग्रॉस एनपीए देखने को मिल चुका है। और साथ ही साथ ग्रॉस एनपीए बैड लोन अभी गाइस लगभग लगभग 87,034 करोड़ रुपीस का आसपास है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर एक लाख करोड़ के भी ऊपर देखने को मिल चुका था, यानी कि नेट एनपीए में भी अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल चुका है। जो प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत बड़ा फर्क किया है जो कि है प्रोविजनिंग फॉर बैड लोन। तो प्रोविजनिंग अभी इंक्रीज हो चुका है पिछले साल सेम क्वार्टर के अंदर 2692 करोड़ रुपीस का आसपास देखने को मिल चुका था प्रोविजनिंग फॉर बैड लोन्स, मगर इस साल इस क्वार्टर के अंदर 3555 करोड़ रुपीस का आसपास देखने को मिला है। तो ये एक बहुत ही शॉकिंग बात है कि प्रोविजनिंग अभी बढ़ चुका है पीएनबी के अंदर, तो उसकी वजह से आज के दिन अच्छा खासा गिरावट पीएनबी के अंदर देखने को मिला है। तो अभी फिलहाल के लिए आपको क्या करना चाहिए उसके लिए अभी हम लोग पूरा का पूरा डिटेल में टेक्निकल एनालिसिस करूंगा। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक Dhan demat and trading account opening नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अकाउंट ओपनिंग का लिंक दिया हुआ है। अगर जैसे ही आप अकाउंट ओपनिंग कर लेते हो तो फिर आपको मेरे तरफ से बिल्कुल फ्री में एक बहुत ही अच्छा कोर्स मिल जाएगा। मैं आपको उस कोर्स में बताऊंगा मैं कैसे मल्टी बैगर स्टॉक्स को फाइंड करता हूँ, इस तरह से आप भी मल्टी बैगर स्टॉक्स को फाइंड कर सकते हो। वो मैं उस कोर्स में स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा, तो आप ज़रूर उस कोर्स में एनरोल करने के लिए बिल्कुल फ्री में ये demat account आप खोल लीजिएगा। और साथ ही साथ ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत ही अच्छा इन्वेस्टिंग एंड ट्रेडिंग पोर्टल भी है। उसके साथ ही साथ आपको एक प्रीमियम टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया जाएगा और जिस टेलीग्राम चैनल में मैं आपको मल्टीबैगर स्टॉक्स का बहुत सारा जानकारी भी दूंगा और उसके साथ ही साथ आपको हर हफ्ते एक नया मल्टीबैगर स्टॉक्स भी देखने को मिलेगा। तो अभी हम लोग सीधा चले जाते हैं टेक्निकल एनालिसिस की ओर। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि ये पीएनबी के अंदर जब मैं पहली पिछले बार एनालिसिस किया था और उस टाइम मैंने आपको बताया था कि ये जो रेंज है ये एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये लेवल पे आते ही सस्टेन नहीं कर पाया है, फिर से अच्छा खासा गिरावट आज के दिन देखने को मिल चुका है और आज का दिन का वॉल्यूम भी अच्छा खासा देखने को मिल चुका है। और अभी फिलहाल के लिए आपको पीएनबी के अंदर कोई भी लॉन्ग टर्म का पोजीशन नहीं बनाना चाहिए, बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट टर्म के लिए या फिर मीडियम टर्म के लिए आप पोजीशन बना सकते हो। जिसने भी ये ट्रेंड लाइन का आसपास खरीदा था तो उनको लगभग लगभग गाइस twenty one percent twenty percent के आसपास आपको मिल चुका है रिटर्न। तो फिलहाल के लिए पीएनबी के अंदर जो सपोर्ट के तौर पर काम करेगा वो है ये लाइन, ये वाला जो लाइन है ये सपोर्ट के तौर पर काम करेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि 100 डेमा एंड ऑल्सो 200 डेमा का मूविंग एवरेज लाइन भी इसी से ही गुजर रहा है। तो फिलहाल के लिए ये जो लेवल है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण लेवल है और मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ये 200 डेमा मूविंग एवरेज लाइन को तोड़ देगा। ये 200 डेमा मूविंग एवरेज लाइन को अगस्त को तोड़ दिया था, उसके बाद अच्छा खासा ऊपर गया है। उसके बाद दोबारा से जब नीचे आया है वो उस टाइम ये 200 डेमा एंड 100 डेमा मूविंग एवरेज लाइन को सपोर्ट के तौर पर लिया है। तो फिलहाल के लिए ये लाइन अच्छा खासा सपोर्ट के तौर पर एक्ट करेगा। जैसे ही ये लाइन के आसपास आ जाते हैं उसके बाद आपको एक काम करना है, आपको नज़र रखना है कि जैसे ही यहाँ पर कोई भी बुलिश मोमेंटम या फिर बुलिश रिवर्सल पैटर्न देखने को मिलता है, जो कि मैं आपको बता दूंगा, तो उसके लिए आपको बस एक ही काम करना पड़ेगा। नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिल रहा है तो वहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर लेना और उसके साथ ही साथ आप यहाँ पे भी नज़र रख सकते हो, जैसे ही यहाँ पर एक अच्छा खासा बुलिश मोमेंटम आता है तो फिर से ये लेवल का आसपास फोर्टी थ्री रुपीज़ का आसपास आ जाएगा। तो अभी के लिए पीएनबी के अंदर यही कुछ अपडेट निकल कर आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड ऑल्सो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा इस तरह के नया और फ्रेश लेटेस्ट अपडेट पीएनबी के बारे में जानने के लिए।